सर्दियों का मौसम आने वाला था। जंगल के छोटे बड़े सभी पक्षी अपने गर्म घोंसले बनाने में लगे हुए थे।
कालू, मैं हर बार की सर्दियों में मरना नहीं चाहती और इस बार तो बर्फ गिरेगी, मुझे पहाड़ी वाले पक्षियों ने बताया है, इसलिए हम पहले ही अपना गरम घोंसला बना लेंगे। ठीक है पत्नी जी, मैं आज ही घोंसला बनाने का सामान लाता हूँ, तब तक तुम एक मजबूत और घने पत्ते वाला पेड़ देखें, हम उसी पे अपना घोंसला बनाएंगे।
ऐसे बातें कर कौवे भी अपना गरम घोंसला बनाने की तैयारियों में लग जाते हैं। अरे सब पक्षी सर्दियों की तैयारियों में लगे हुए हैं, एक मैं ही हूँ जो आराम से इस घोंसले में बैठी हुई हूँ। अगर मैं अंडा देने वाली न होती तो सबसे पहले अपना गरम घोंसला बनाती। अब मैं क्या करूँ? वो चिड़िया ऐसे सोचती है, फिर अपने आप से बोलती है, नहीं नहीं, मैं ऐसे नहीं बैठ सकती। मेरे अंडे से निकलने वाले बच्चे को इस घोंसले में ठंड लगेगी। वो नन्हा सा बच्चा ये ठंड बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। मुझे हिम्मत करके गरम घोंसला बनाना ही होगा। ऐसे फैसला कर वो चिड़िया गरम घोंसला बनाने के लिए निकल जाती है। धीरे धीरे शाम भी हो जाती है। कालू कौवा तो एक ही बार में सूखी घास का ढेर ले आता है।
वाह वाह मेरे सुंदर पति, एक ही बार में सूखे तिनकों का ढेर ले आए तुम तो, इसमें हमारा घोंसला पूरा बन जाएगा।
गोरी कालू ऐसे बातें कर रहे थे, तभी वहाँ से छोटी चिड़िया भी जा रही थी। उसके पास तो बस थोड़े से ही तिनके थे, जिन्हें देखकर कालू कौवा हंसते हुए बोलता है,
मैं एक कालू कौवा हूँ, कोई छोटी कमजोर चिड़िया नहीं जो बस गिने चुने तिनके लाता, पूरा गट्ठर लाया हूँ बांध के।
वाह कालू भैया, आपके काम की तारीफ करनी पड़ेगी जो दूर पहाड़ों से इतना वजन लेके आए। फिर चिड़िया वहाँ से अपने घोंसले में आ जाती है। वो तो बहुत थक चुकी थी। अरे बाप रे, पहाड़ों से आना जाना कितना मुश्किल है, मेरे तो पंख ही दुखने लगे, लेकिन मुझे अब हर दिन जाना होगा। फिर थकी हारी चिड़िया सो जाती है। अगली सुबह वो जल्दी तिनके लेने चली जाती है। जितना उससे हो पाता वो उतना वजन उठाती। इधर कौवों ने तो अपना पूरा घोंसला बस दो ही दिनों में बना लिया था। इस बात का उन्हें बहुत घमंड था।
देखा गोरी जी, हमने बस दो दिन में ही अपना गरम घोंसला बना लिया और वो छोटी चिड़िया अभी तक पूरे तिनके भी जमा नहीं कर पाई। पति जी, जब बर्फबारी भी शुरू हो जाएगी तब भी नहीं बन पाएगा इस चिड़िया का घर।
ऐसे वो दोनों कौवे चिड़िया के ऊपर हंस रहे थे। धीरे धीरे समय बीतता गया। ठंडी ठंडी हवाएं शुरू हो गई थी। चिड़िया ने पूरी लगन के साथ आधा घर तो बना लिया था।
मेरा आधा घोंसला तो बन चुका, लेकिन अब ठंड भी पड़ने लगी है। जल्दी से अपना घोंसला पूरा कैसे करूं? इतने दिनों में तो बस ये ही बना पाई हूँ। चिड़िया ऐसे परेशान हो रही थी, तभी वहाँ से कालू गौरी गुजरते हैं।
अरे रे, इस छोटी चिड़िया का घोंसला तो अभी भी नहीं बना, ठंड भी पड़नी शुरू हो गई। छोटी चिड़िया चिड़िया थोड़ी मेहनत करना भी जानती हो या यूं ही दिन बिता रही हो? अगर ऐसे ही काम किया तो अगली सर्दियों में जाके बनेगा पूरा घर।
आपने सही कहा, ऐसे मेरा घर पूरा नहीं बनेगा, लेकिन मैं क्या करूं? मैं अंडा देने वाली हूँ, इसलिए जल्दी जल्दी उड़ा नहीं जाता। आप दोनों की बड़ी कृपा होगी अगर मेरी थोड़ी मदद कर दें तो।
ना ना चिड़िया, हमें बहुत काम है, अभी भोजन जमा करना है, कपास ढूंढ के लानी है, अब ऐसे में तुम्हारी मदद कैसे कर सकेंगे?
बस एक दिन के लिए आपके साथ होने से मेरा अधूरा घोंसला पूरा बन जाएगा। कृपया कर मेरे साथ बस एक दिन घास लेवा के लाओ।
एक बार कहा ना, हमें अपने काम भी करने हैं, तो पीछे क्यों पड़ रही हो? चले गौरी।
ऐसे बोलकर कालू गौरी वहाँ से चले जाते हैं। बेचारी चिड़िया भी अपने कामों को करने लगी थी। अब तो ठंड भी पूरी तरह से पड़ने लगी थी। अब चिड़िया ने दो अंडे भी दे दिए थे। हे भगवान, अब तो मुझे अपने अंडों पे बैठना होगा। मैं अपना घोंसला कैसे पूरा कर पाऊंगी? जब मेरे अंडों से बच्चे बाहर निकलेंगे तो उन्हें ठंड से कैसे बचाऊंगी? यहाँ तक कि उन्हें खिलाने के लिए भोजन भी नहीं है मेरे पास। चिड़िया ऐसे बहुत दुखी थी, मगर कालू गौरी तो अपने घर की खिड़की से सब देख रहे थे। वो चिड़िया की हालत पर हंसने लगते हैं।
कालू, वो छोटी चिड़िया कैसे कांपती हुई अपने अंडों पे बैठी है। बेचारी अब तो कुछ भी नहीं कर सकती, इसका मेहनत से बनाया हुआ अधूरा घर भी बेकार है। हाँ गौरी, इससे अच्छा तो चिड़िया भोजन ही जमा कर लेती, कम से कम भूखी तो ना मरती, लेकिन अब ठंड और भूख दोनों से मरेगी।
कालू गौरी चिड़िया की मदद करने की बजाय उसे देखकर हंस रहे थे। एक रात चील माँ जंगल से उड़ रही थी, तभी उसकी नजर चिड़िया के अंडों पर जाती है। वो तो चिड़िया मम्मा के पास चली आती है।
सब पक्षी अपने गरम गरम घोंसलों में छिपे हुए हैं, पर क्यों ये अकेली चिड़िया ही अपने अंडों के साथ बाहर क्यों बैठी है?
फिर चील चिड़िया के पास आती है। चिड़िया तो बहुत डर जाती है। चिड़िया तो समझ गई थी, अब तो चील उसके अंडे खाने वाली है। ना ना चील दी, भगवान के लिए मेरे अंडे ना खाना।
ना ना छोटी चिड़िया, मुझसे मत डरो, मैं इस समय तुम्हारे अंडे खाने नहीं आई हूँ। क्या तुम्हें मालूम नहीं, इतनी ज्यादा ठंड में अंडों के अंदर जो बच्चे हैं वो मर जाएंगे। अंडों को गर्म रखना होता है और तुम तो खुले में बैठी हो।
मैं क्या करूं चील जी, मैंने अपना आधा गरम घोंसला तो बना लिया, मगर उसे पूरा ना कर पाई, इसलिए अभी तक यहीं हूँ।
अगर इस कड़ाके की ठंड में ये छोटी चिड़िया ऐसे ही बैठी रही तो अंडों के साथ साथ ये भी मर जाएगी, जैसे मेरा बच्चा मर गया था। मुझे इसकी मदद करनी होगी।
ऐसे सोचते हुए चील चिड़िया से कहती है,
चिड़िया बहन, हम चीलों के गरम घोंसले तो नहीं होते, मगर गुफा है, उसमें तुम्हें जरा भी ठंड नहीं लगेगी और अंडे भी सुरक्षित रहेंगे। तुम मेरे साथ चलो।
नहीं चील जी, जो आपने मुझ पर दया की, मैं यहीं ठीक हूँ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तुम यही सोच रही होगी मैं धोखे से तुझे अपने गुफा में ले जाकर तेरे अंडों को खा जाऊंगी, मगर मेरा विश्वास करो, मैं सच में तुझे तेरे अंडों को बचाना चाहती हूँ और सुबह होते ही मैं तेरा घर भी पूरा बनवाऊंगी।
चिड़िया को चील की बातों पर भरोसा हो जाता है। वो उसके साथ अपने अंडों को लेकर गुफा में चली जाती है। चील अंडों को गर्म रखने के लिए बड़ी मुश्किल से आग जलाती है और कुछ ही देर में अंडे फूट जाते हैं। चील जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आपका ये एहसान कभी नहीं भूलूंगी। अगर आप मुझे अपनी गुफा में नहीं लेकर आती तो मेरे नन्हे बच्चे अभी तक वहीं ठंड से मर रहे होते।
छोटी चिड़िया, तुझे देखकर अपने बेटे की याद आ गई थी मुझे, जो ठंड में कांपते हुए मर गया, इसलिए तेरी मदद किए बिना मेरा जी नहीं माना।
ऐसे वो दोनों रात भर बातें करती हैं। दूसरे दिन चील चिड़िया के घर को पूरा बनाती है, उसकी मदद करती है। शाम होने तक चिड़िया का पूरा घर बनके तैयार हो जाता है।
लो चिड़िया, अब तुम्हारा गरम घोंसला पूरा बन गया है।
चील दी, मैंने कभी नहीं सोचा था एक चील पक्षी मेरी मदद करेगी। आप तो बहुत अच्छी हो, बिल्कुल मेरी तरह।
छोटी चिड़िया, हम चीलों का भी दिल होता है, हर समय हमें बुरा ही ना समझा करें।
टुन्नू जी, आप जरा देखकर तो आए, हमारा बेटा कुक्कू सुबह से घर नहीं आया, कहीं किसी मुसीबत में न फंस गया हो। मम्मा मम्मा, क्या पता कुक्कू भैया अपने किसी दोस्त के घर चले गए हो। नहीं गुड़िया बेटी, मैंने बुलबुला किक्की जग्गू सबसे पूछ लिया, वो किसी के भी साथ नहीं है। आप जल्दी जाएं, कुक्कू को ढूंढ कर लाएं, मेरा मन बहुत घबरा रहा है।
रानो जी, आप रोए ना, मैं अभी जाकर ढूंढ के लाता हूँ कुक्कू को।
पापा चिड़िया ने इतना बोला ही था कि तभी उनके दरवाजे पर दस्तक होती है। रानो चिड़िया भागकर दरवाजा खोलती है तो वो पूरी तरह से चौंक जाती है कुक्कू को शादी के जोड़े में देखकर।
क्या हुआ रानो जी, आप ऐसे चिल्लाई क्यों? और कुक्कू, ये सब क्या है?
माँ पिताजी, आप मेरी और टिक्की की शादी के लिए कभी नहीं मानते, इसलिए हम दोनों ने आपसे छुपकर शादी कर ली।
कमबख्त इसीलिए सुबह से गायब था। और तुम टिक्की, तुम्हारे घर वालों को पता है तुमने मेरे बेटे से शादी की है?
नहीं पापा, टिक्की ने भी अपने घर में कुछ नहीं बताया।
जाओ टिक्की बेटी जाओ, अभी इसी वक्त अपने घर जाओ। अगर तुम्हारे भाइयों को पता चला कि तुम हमारे घर में हो तो वो मेरे कुक्कू को जान से मार देंगे। ये आप क्या कह रही हो माँ? मैंने टिक्की से शादी की है और अब कभी भी उसका साथ नहीं छोड़ूंगा।
और मैं भी एक पल के लिए भी कुकू से दूर नहीं रह सकती, अब चाहे हमें मौत ही क्यों ना आ जाए।
कुक्कू और टिक्की एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे। वो मरने को भी तैयार थे, मगर एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ने वाले थे। इधर टिक्की के भाई और पिता बहुत खतरनाक पक्षी थे। वो तो पहले ही कुक्कू और उसके परिवार से बहुत जला करते।
पिताजी, टिक्की बहन ने उस रानो चिड़िया के बेटे कुक्कू से भाग के शादी कर ली। मूर्खो, मेरा मुंह क्यों देखने आए हो यहाँ? जाओ उस कुक्कू के बच्चे को खत्म कर दो और टिक्की को घर लाओ। ठीक है पिताजी, हम अभी जाकर उस कुक्कू को मार देंगे और टिक्की बहन को साथ ही लेकर आएंगे।
फिर तीनों भाई हाथों में बंदूक लिए चिड़िया के घर को निकल जाते हैं।
रानो, अब क्या करें? किसी भी समय टिक्की के भाई हमारे घर आते ही होंगे, कुछ तो सोचो।
कुक्कू, आप टिक्की को लेकर ये जंगल छोड़ दें, दूर चले जाएं कहीं यहाँ से। मगर मम्मा, मैं इस ठंडी रात में टिक्की को लेकर कहाँ जाऊँगा? और आने दो उनको, मैं डरता नहीं हूँ उनसे। कुक्कू मेरे बेटे, वो आपको जान से मार देंगे, बात को समझें और यहाँ से कहीं बहुत दूर चले जाएं।
हाँ कुक्कू जी, माँ रानो ठीक कहती हैं, जब मेरे भाइयों का गुस्सा शांत हो जाएगा तो हम जंगल वापस आ जाएंगे।
टिक्की ने इतना बोला ही था कि तभी रानो का पड़ोसी कालू कौवा उनके घर आता है।
रानो चिड़िया, रानो चिड़िया, क्या फिर से आपकी लड़ाई उन बड़े पक्षियों से हुई है? वो तो बहुत गुस्से में हैं और इसी तरफ आ रहे हैं।
कालू भैया, आप कुक्कू को जंगल से बाहर छोड़ आए। अगर उन्होंने कुक्कू को पकड़ लिया तो मेरे बेटे को जिंदा नहीं छोड़ेंगे। आप जल्दी करें।
माँ रानो, मैं भी कुकू के साथ जाऊंगी, उसे अकेला नहीं छोड़ूंगी।
फिर कालू कौवा कुक्कू और टिक्की को जंगल से बाहर ले जाता है। वो तीनों भाई भी रानो के घर पहुंच जाते हैं। वो तो बहुत गुस्से में थे।
जल्दी बताओ, आपने कुकू को कहाँ छुपाया है? हमें कुछ नहीं मालूम, कुकू तो सुबह से घर नहीं आया। लगता है तुम ऐसे नहीं बताओगे, सबक तो सिखाना ही पड़ेगा तुमको।
ऐसे वो तीनों भाई चिड़िया के घर को जला देते।
अब बताते हो या नहीं, तुम्हारा बेटा कहाँ है? आज उसे भी इस घर की तरह जलाकर ही रहेंगे हम।
हमें नहीं पता कहाँ है वो, और पता भी होता तो तुम्हें कभी नहीं बताते।
ठीक है, मत बताओ, हम खुद ही ढूंढ लेंगे। और यहाँ पे मौजूद सभी पक्षी कान खोल के सुन लें, अगर किसी ने भी इनकी कोई मदद की तो हम उसका घर भी ऐसे ही जला देंगे।
ऐसे बोलकर टिक्की चिड़िया के भाई वहाँ से चले जाते हैं। सभी पक्षी तो तमाशा देख रहे थे।
रानो जी, ये तो हमारा घर ही जला गए, अब हम कहाँ जाएंगे, कहाँ रहेंगे?
टुन्नू जी, घर तो दोबारा से बन जाएगा, बस भगवान मेरे कुक्कू की इन जालमों से हमेशा रक्षा करना। फिर वो सभी पक्षी अपने अपने घरों को चले जाते हैं। वो तीनों तो ठंडे के मौसम में वहीं पर बैठे हुए थे। इधर कुक्कू और टिक्की भी रात में सुनसान जगह पर भटक रहे थे।
कुकू जी, यहाँ तो बहुत ठंड है, किसी गर्म जगह पर चलें।
टिक्की चुपचाप यहीं बैठी रहे, इस घने जंगल में हमें यहाँ कोई नहीं देख पाएगा। मम्मा पापा, ठंड बढ़ रही है, ऐसे में तो हम तीनों बीमार पड़ जाएंगे। क्यों ना हम किसी के घर रात गुजार लें। गुड़िया मेरी बेटी, सुना नहीं, टिक्की के भाई सबको धमकी देकर गए हैं, इसलिए कोई पक्षी हमारी मदद नहीं करेगा। पापा, लूसी आंटी और कबूतर अंकल हमारे सबसे अच्छे पड़ोसी हैं, एक बार उनके पास चलें, क्या पता वो हमें ठंड से बचा लें। फिर वो तीनों कबूतर के घर जाते हैं। रात को ठंडी ठंडी हवाएं चल रही थी, तीनों के तो पंख भी अकड़े हुए थे। कबूतर लूसी, कृपया हमें अपने घर में थोड़ी सी जगह दे दें, बाहर बहुत सर्दी है, हमारी मदद करें।
माफ करना चिड़िया बहन, हम तुम्हें अपने घर में नहीं रहने देंगे। इस भयानक सर्दी में हमें अपना घर नहीं जलवाना, भगवान के लिए चली जाओ यहाँ से।
फिर वो तीनों बड़ी मुश्किल से दूसरे पक्षी के घर जाते हैं और उससे भी मदद मांगते हैं।
रानो चिड़िया, पहले तो अपने बेटे को तुमने सुधार के नहीं रखा और अब अपने घर के साथ साथ मेरे घर को भी जलवाना चाहती हो। ना बाबा ना, भागो यहाँ से। अपने बेटे के करतूत की सजा हमें क्यों दिलवाना चाहती हो?
गोरी बहन, कोई भी माँ बाप अपने बच्चों को गलत शिक्षा नहीं देता। अब जो हो गया हम सबको शर्मिंदगी है, कृपया हमें घर के अंदर ले लें और हमें इस ठंड से बचा लें।
ना बाबा ना, भागो यहाँ से।
ऐसे गोरी कौवी उन्हें अपने घर से भगा देती है। कोई भी उनकी मदद करना नहीं चाहता था। मम्मा, भैया ने ये ठीक नहीं किया, उनकी वजह से आज हमें कितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। हाँ गुड़िया बेटा, ऐसा किसी को भी नहीं करना चाहिए, वरना उसके साथ साथ पूरे परिवार को सजा मिलती है और जलील किया जाता है, जैसे हमें किया, घर तक जला दिया और सारे पड़ोसी भी हमसे रुसवा हो गए हैं।
रानू जी, यहाँ से चले कहीं, अब मुझसे इस जंगल के पक्षियों के साथ अपनी नजरें नहीं मिलाई जाएंगी। हम कहीं बहुत दूर जाकर अपना नया घोंसला बनाएंगे।
पापा चिड़िया की बात रानो को सही लगती है और वो तीनों जंगल छोड़कर निकल जाते हैं और वह तीनों जंगल से दूर निकल जाते हैं। वो ठंडी ठंडी रात में वो ठंडी ठंडी हवाओं के साथ उड़े जा रहे थे। वो बहुत देर तक उड़ते हैं। रास्ते में गुड़िया को एक पत्तों से बना घर दिखाई देता है। मम्मा मम्मा वो देखें, एक पत्तों का घर, हम सब वहाँ चलते हैं और फिर हम ठंड से बच सकेंगे। फिर तीनों उस पत्तों के घर में चले जाते हैं। वहाँ कोई और पक्षी नहीं था, बल्कि कुक्कू और टिक्की थे। मम्मा चिड़िया तो कुक्कू को अपने गले से लगा लेती है। आखिर वो माँ थी, क्योंकि उसे अपने बेटे की भी चिंता थी।
कुकू बेटे, उन्होंने हमारा घर जला दिया, हमारा पूरा घर जला दिया। माँ चुप हो जाएं, अब कुछ नहीं होगा। टिक्की के भाई यहाँ कभी नहीं पहुँच पाएंगे। कुक्कू भैया, ये पत्तों का घर किसने बनाया? आपको तो तिनके का घर भी बनाना नहीं आता था।
गुड़िया, यहाँ बहुत ठंड लग रही थी, आग जलाने के लिए लकड़ियाँ ढूंढने लगी, तभी मुझे ये केले के पत्ते दिखाई दिए और मैंने ये पत्तों का घर बना लिया।
टिक्की बेटा, तुम तो बहुत समझदार हो, फिर ऐसी गलती क्यों की जिससे हम सबको आज ये दिन देखना पड़ा?
रानो जी, अब जाने भी दें, जो हो गया सो हो गया, अब हम यहीं रहेंगे, सब एक साथ इकट्ठे।
फिर वो सभी पत्तों के घर में सर्दी की रात बिताते हैं। रानो चिड़िया अपने परिवार के साथ वहीं पर रहने लगी थी। प्यारे दोस्तों, क्या टिक्की के भाई उन्हें वहाँ पर भी सुकून से रहने देंगे या नहीं? ये देखने के लिए कहानी के अगले पार्ट का इंतजार करें। आपका धन्यवाद। जंगल में एक गुलाबी चिड़िया आई थी, नाम भी उसका गुलाबो था। वो बहुत सुंदर थी। जंगल के सभी आदमी पक्षी गुलाबो के दीवाने हो चुके थे। गुलाबो चिड़िया जहाँ भी जाती सबके दिलो दिमाग हिला देती।
कबूतर, मुझे एक किलो तेल और पाँच किलो आटा दे दो, जब कालू को पैसे मिलेंगे तो मैं उधार चुका दूंगी।
गोरी, मैंने सबको उधार देना बंद कर दिया, तो पैसे लेकर ही सामान खरीदने आना, अब उधार नहीं मिलेगा।
कबूतर, हर समय तुझसे ही सामान खरीदते हैं हम, तो मजबूरी में कहाँ जाएं?
एक बार कह दिया सो कह दिया, अब जाए यहाँ से, उधार कुछ नहीं मिलेगा। ऐसे कहकर कबूतर दुकान के कामों में लग जाता है और तभी गुलाबो चिड़िया वहाँ पर आ जाती है। कबूतर जी, मैं आपके जंगल की नई पक्षी हूँ, क्या आप मुझे जानते हो? कबूतर तो गुलाबो को देखकर एकदम लट्टू हो जाता है। अरे अरे, आप कैसी बातें कर रही हो, आपको कौन नहीं जानता? अगर जानते हो तो मुझे इस लिस्ट का सामान उधार दे दें, मैं कुछ ही दिनों में आपके पैसे दे जाऊंगी। हाँ हाँ, क्यों नहीं, आप ले लें जो भी कुछ लेना है। फिर कबूतर जल्दी जल्दी गुलाबो चिड़िया को सारा सामान दे देता है और वो वहाँ से चली जाती है। गोरी कौवी तो ये सब देखकर हैरान थी।
अरे वाह कबूतर, मैं तुम्हारी पुरानी ग्राहक हूँ, मुझसे तो मना कर दिया और उस गुलाबों को एक बार में ही उधार सामान दे दिया।
हाँ दे दिया, वो हमारे जंगल में नई आई है तो उसका ख्याल रखना हमारा फर्ज है। अब जाओ यहाँ से और पैसे लिए बिना दुकान पर कभी मत आना। गोरी कबूतर का ऐसा व्यवहार देखकर वहाँ से चली जाती है।
अब तो हद ही हो गई, मिठू भी उस गुलाबों को देकर नहा धो के ही घर से बाहर निकलता है, जो हफ्तों भर तक नहाता भी ना था।
हाँ हरियाली, गुड़िया के पापा भी कई तरह की क्रीमें लेकर आए हैं। सोने से पहले भी लगाते हैं और बाहर जाने पर तो खूब पोती करते हैं। वो दोनों ऐसे बातें कर रही थी, तभी गोरी भी गुस्से में उनके पास रुक जाती है।
मरे वो नास पीटा बूढ़ा कबूतर, मुझे उधार देने से मना कर दिया और उस कल की आई गुलाबों को भर भर के दिया।
हाँ गोरी, ये तो तुम एकदम ठीक कहती हो, बूढ़ा हो या जवान, सभी गुलाबों को लेकर सीरियस रहने लगे हैं।
आग लगे इस जंगल के जेंट्स पक्षियों को जो उस गुलाबों के दीवाने हैं। एक मेरा कालू है जो मेरे सिवा किसी और की तरफ देखता भी नहीं।
ऐसे कहकर गोरी कौवी वहाँ से चली जाती है। शाम भी हो जाती है।
उल्लू सुनार, एकदम लेटेस्ट सोने की चैन दिखा और एक नाक की बाली भी।
अरे कालू, गोरी भाभी का जन्मदिन है क्या, जो उनके लिए तोहफा खरीदे जा रहे हैं?
उस काली कलूटी के लिए तो मैं लोहे की चैन भी ना खरीदूं, सोना तो बहुत दूर है। ये तो उस अप्सरा के लिए खरीद रहा हूँ ताकि वो सबको छोड़कर मुझसे दोस्ती कर ले।
गुलाबो गुलाबो की ही बात कर रहे हैं ना आप?
हाँ तो कोई और भला इस जंगल में है जिसे मैं अप्सरा कहूँ। अब जल्दी से सोने की चैन दो और बाली, मुझे बहुत देर हो गई है।
फिर उल्लू सुनार कालू को वो चैन और बाली दे देता है, जिसे लेकर कालू कौवा सीधा गुलाबों के घर जाता है। अरे कालू कौवा, आप यहाँ कुछ काम था क्या मुझसे?
गुलाबो जी, मैं आपसे दोस्ती करना चाहता हूँ और आपके लिए एक छोटा सा तोहफा लाया हूँ।
गुलाबो सोने की चैन और बाली देखकर बहुत खुश होती है। अब लाए हैं तो अपने पंखों से ही पहना दें। ये सुनकर तो कालू कौवे की खुशियों का भी कोई ठिकाना नहीं था। वो खुशी खुशी उसे चैन पहना देता है। फिर वो ऐसे ही काफी देर तक गुलाबो चिड़िया से बातें करता है और देर रात को अपने घर जाता है।
गोरी, जल्दी से भोजन दे, बहुत भूख लगी है। कालू जी, आज बस ये खीरा ही खा लें। क्यों गोरी, खाना नहीं बनाया आपने? कालू, घर में तेल और आटा खत्म हो गया था, कबूतर ने उधार भी नहीं दिया, इसीलिए मैं खाना ना बना सकी।
अपनी पत्नी की ये बात सुन कौवा जल्दी जल्दी से खीरा खाता है और अपने घोंसले में सो जाता है। गोरी को तो ये बात जरा भी समझ नहीं आती।
कालू जी, ना तो आपने पैसे दिए और ना ही घर के राशन खरीदने की बात की, इसका क्या मतलब है? गोरी, इसका मतलब है मेरे पास पैसे नहीं हैं, जब आ जाएंगे तो मैं दे दूंगा। अब चुप हो जाओ और मुझे शांति से सोने दो।
फिर इस तरह से कई दिन गुजर जाते हैं। कालू एक रुपया भी गोरी को कमा कर नहीं देता और ज्यादा से ज्यादा गुलाबो चिड़िया पर खर्च करने लगा था। गोरी बड़ी मुश्किल से अपने घर का गुजारा कर रही थी।
रानो बहन, मुझे पाँच सौ रुपये उधार दे दें, जब कालू को मिलेंगे तो मैं लौटा दूंगी।
गोरी, ये ले पाँच सौ रुपए और आराम से दे देना, कहीं भागी नहीं जा रही मैं। वो दोनों ऐसे बातें कर रही थीं, तभी उन्हें बाहर से लड़ने की आवाज़ सुनाई देती है और वो तुरंत ही बाहर आती हैं।
गुलाबो, तुझे शर्म नहीं आती जो मेरे मिट्ठू से पिज्जा मंगा मंगा कर खाती है? आज मैं तेरी चोंच ही तोड़ दूँगी।
मोटी तोती, तू मेरी चोंच क्या तोड़ेगी? रुक, मैं तुझे अभी मजा चखाती हूँ। ऐसे कहकर गुलाबो हरियाली को एक थप्पड़ लगा देती है और वहाँ से भाग जाती है।
<laughs> आई बड़ी उसके चांच तोड़ने वाली, खुद का ही गाल लाल करवा लिया। चलो रानो यहाँ से, इन दोनों की लड़ाई देखकर तो मेरा मूड ठीक हो गया।
गोरी शर्म करें, हरियाली हमारी अच्छी पड़ोसन है, ऐसे इनकी हँसी ना उड़ाएँ।
रानो, अब हम इनके बीच में क्या ही बोलते। हरियाली को अपना पति मिट्ठू समझाना चाहिए, ना कि किसी गैर को। गोरी, मैं मिट्ठू से काफी बात कर चुकी हूँ, मगर वो भी मुझ पे ही हाथ उठाता है, इसीलिए इसे ही समझाने चली आई।
ऐसे रोते हुए हरियाली अपने घर चली जाती है। इसी तरह से कुछ और दिन भी बीत जाते हैं। एक दिन कालू कौवा गुलाबों के साथ पहाड़ी में बैठा बातें कर रहा था और गौरी कौवी उनकी सारी बातें सुन रही थी।
गुलाबो जी, जिस दिन से आप मेरे दिल में आई हो, मैं उस काली कलूटी गोरी को एक रुपया नहीं देता, सब तुम्हारे ऊपर खर्च करता हूँ। देखें तो आज आपके लिए मैं कितना प्यारा मांग टीका लाया हूँ।
कालू, एक ही दिल है मेरा और वो मैंने तुमको दिया, अब जल्दी से ये मांग टीका पहना दें। कालू हंसता हुआ गुलाबों को मांग टीका पहना देता है।
गुलाबो जी, आप मुझसे शादी कब करने वाली हो? अगर समय बता दोगी तो उस गोरी के कानों में भी खबर कर दूंगा।
ये बातें सुनकर तो गौरी के होश उड़ जाते हैं और वो भागी भागी रानो के पास आती है, जो कि हरियाली और लूसी कबूतर के साथ नदी पर बैठी हुई थी।
रानो, मैं इस नदी में कूद कर अपनी जान देना चाहती हूँ, जीना नहीं चाहती अब।
गोरी, पागल मत बनो, ये कैसी बातें करती हो? कालू भैया ने फिर से लड़ाई की होगी।
लड़ाई होती तो मैं खुशी खुशी मर जाती, मगर मेरा कालू उस चुड़ैल गुलाबों से शादी करना चाहता है। <laughs>
ऐसे रोते हुए गौरी उनको सारी बातें बता देती है।
अब समझ आया गोरी, मेरी हालत पर तो उस दिन बड़ा हंस रही थी।
हरियाली चुप कर जाएं, जरा गौरी की हालत तो देखो। गौरी, आप चिंता ना करें, हम सब कालू भैया को समझाएंगे।
नहीं रानो, वो कालू नहीं मानेगा, वो सिर्फ गुलाबों की हाँ का इंतजार कर रहा है। अब मुझे मरने से कोई नहीं रोक सकता। गोरी होश में आओ और घर जाओ, कालू गुलाबों से कभी शादी नहीं करेगा। हम सब गुलाबों के घर जाएंगे और उसे धमकाएंगे भी।
ऐसे कहकर वो तीनों गुलाबों के घर जाती हैं।
देखो गुलाबो, आपसे शादी करने के लिए हजारों पक्षी मिलेंगे, मगर हमारी गोरी का घर बर्बाद मत करो।
हाँ गुलाबो, तुम कालू भैया से शादी नहीं कर सकती क्योंकि वो एक शादीशुदा पक्षी हैं, बच्चा है उनका।
अरे अरे, आप ये बिना जाने कैसी बातें करती हो? उसने भी आज मुझसे शादी का ही पूछा था और मैंने साफ साफ मना कर दिया। मैं भला उस काले कौवे से शादी क्यों करूँगी? चिड़े पक्षियों की कमी थोड़े ना है जंगल में। गुलाबों की ये बात सुनकर वो सभी कालू के घर जाती हैं, जो कि गहरे सदमे में था।
मैंने अपना सब कुछ उस गुलाबों पे खर्च किया और उसने मुझे धोखा दे दिया।
हाँ कालू भैया, झूठे रिश्ते हमेशा धोखा ही देते हैं। और गोरी को देखें कैसे अभी भी आपके पास खड़ी हैं, क्योंकि तुम्हें अब भी खोना नहीं चाहती।
गोरी, मुझे माफ कर दो, मैंने तुम्हें कितना बुरा वक्त दिखाया, एक रुपया तक नहीं छोड़ा घर में। Please मुझे माफ कर दो। कालू, आगे से ऐसा कभी मत करना, वरना कभी भी माफ नहीं करूंगी, नदी में कूद कर मर जाऊंगी।